नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। खबर क्या है, पहले खबर देखिए। खबर में आपको जैसा कि आप देख सकते हैं, तेजस्वी यादव ने स्वास्थ्य विभाग में नौकरी देने की तैयारी शुरू हो गई है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है, स्वास्थ्य विभाग में नौकरी करने वाले के लिए खुशखबरी है। जो नौकरी करने जा रहे हैं उनके लिए खुशखबरी है। और btsc anm की ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि बढ़ गई है पंद्रह नौ दो हज़ार बाईस तक। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रमेश कुमार है, आप STG NEWS चैनल देखना शुरू कर दिए हैं। इस वक्त की दो हम पॉइंट पर बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है जिस पर हम बात करने वाले हैं। जैसा कि खबर क्या है मैं आपको फटाफट बता देता हूं कि जैसा पहला हम खबर आपसे बात करेंगे कि तेजस्वी यादव स्वास्थ्य विभाग में नौकरी देने की तैयारी के मूड में है, हम इस फैक्ट्स के साथ आपसे बात करेंगे। और दूसरी चीज ये भी बात करेंगे स्वास्थ्य विभाग में नौकरी करने वाले के लिए खुशखबरी है, कैसी खुशखबरी है वो भी हम तमाम ऐसे बताएंगे। जो अभी आवेदन कर रहे हैं उनके लिए कैसी खुशखबरी है, चाहे वो लैब टेक्नीशियन हो, चाहे वो बीएससी नर्सिंग वाले हैं या फिर वो जीएनएम वाले हैं, तमाम ऐसे खबर है जो हम आपको बता रहे हैं। आपको यकीन मानिए आपको पेट में गुदगुदी पैदा कर देगा, जैसा कि एक खबर है। और तीसरी चीज मैं अब आपसे बात करूंगा कि btsc anm की ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि जो है वो बढ़ गई है। अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। अगर आपको कोई भी डाउट्स है तो हमारा टेलीग्राम का लिंक इस डिस्क्रिप्शन में है, उसको भी आप ज्वाइन करके हमसे सीधी बात कर सकते हैं। और कोई भी डाउट्स हैं उसको हम आपसे पूछ सकते हैं, हम इसका पूरा फैक्ट्स आपके सामने हम रखेंगे। बिहार में काफ़ी दिनों से कयास लगाया जा रहा है कि युवाओं को नौकरी और रोजगार देने की तैयारी शुरू हो गई है। और उप मुख्यमंत्री जो हमारे तेजस्वी यादव का ये घोषणा है, और हम एक हमारे पास एक न्यूज़ की कटिंग है, उस कटिंग से पूरा चीज़ हम प्रूव करने वाले हैं। पहले आप उस न्यूज़ को ध्यान से देखिए। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ईस्ट इंडिया समिट की बात हो रही है। उद्यमियों को राज्य से बाहर नहीं जाने की अपील है। जो बिहार से बाहर जा रहे हैं उनकी अपील है कि वो ना जाएं। ऐसा क्यों है? जैसे कि आप देख सकते हैं युवाओं को नौकरी और रोजगार देने की तैयारी शुरू हो गई है। ये उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव का पोस्ट है जो न्यूज़पेपर में आया हुआ है, हम आपको बता रहे हैं। ऐसा क्यों कह रहे हैं आप देख सकते हैं। तेजस्वी यादव ने कहा है कि युवाओं को रोजगार को लेकर विभागीय स्तर पर तेजी से काम किया जा रहा है। ध्यान से देखिए, तेजी से काम किया जा रहा है और जल्द बिहार के युवाओं को अधिक संख्या में सरकारी नौकरी मिलेगी। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है। जैसा कि आप देख सकते हैं क्षेत्र में ऐसा कदम उठाने की तैयारी चल रही है जो पहले किसी राज्य ने नहीं किया होगा। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है। जैसा कि हम आपको बता रहे हैं नीतीश कुमार के दिशा निर्देश में यह काम किया जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं बड़ी खबर है। यह बुधवार को होटल मौर्य के सी एट की ओर से आयोजित बिहार के स्टेट के सेनेट में सेकेंड ईस्ट इंडिया समिट में संबोधन करते हुए कार्यक्रम को उद्योग मंत्री समीर कुमार महासेठ भी मौजूद थे। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है। जैसे कि खबर में आपको पुष्टि हो गई होगी, तेजस्वी यादव ने साफ कहा है कि जैसा कि आप जानते हैं कि युवाओं को रोजगार को लेकर विभागीय स्तर पर तेजी से काम किया जा रहा है और जल्द बिहार के युवाओं को अधिक संख्या में सरकारी नौकरी मिलेगी। रोजगार के क्षेत्र में एक ऐसा कदम उठाने की तैयारी चल रही है जो कि किसी भी राज्य ने नहीं किया होगा।
और ये सारा काम मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के दिशा निर्देश में ही किया जाएगा। तो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है, आप शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड को कि तेजस्वी यादव हम बार बार कह रहे हैं कि एक्शन के मूड में है और ये एक्शन एक के बाद एक आपको देखने को मिल रहा है। काफी न्यूज़पेपर, सोशल मीडिया पर एक खबर चल रही है, इसी से प्रूव हो जाता है कि तेजस्वी यादव जो है वो एक्शन के मूड में दिख रहे हैं। अब दूसरा पॉइंट मैं ये कहा था कि जो स्वास्थ्य विभाग में नौकरी करने जा रहे हैं, जिनकी ज्वाइनिंग होगी, उनके लिए खुशखबरी है। क्यों खुशखबरी हो सकती है? क्योंकि तेजस्वी यादव ने साफ कहा है कि रोजगार को लेकर विभागीय स्तर पर तेजी से काम किया जा रहा है। आप ध्यान से समझिए, तेजी से काम, एक काम चल रहा है और एक तेजी से काम किया जा रहा है। बिहार के युवाओं को अधिक संख्या में सरकारी नौकरी मिलेगी, वो भी बीटीएससी के परमानेंट नौकरी मिलेगी। ये बात ये तेजस्वी यादव कह रहे हैं। ये चाहें तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन करके इस पोस्ट को हम टेलीग्राम पर भी आपको दिखा देंगे। अब तीसरी खबर की तरफ हम रुख करते हैं। btsc anm के ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि पंद्रह नौ दो हज़ार बाईस हो गई है। STG News चैनल इस खबर को सबसे पहले पुष्टि किया था और ब्रेक किया था। STG News चैनल लोगों से अलग चैनल है, यहाँ टीम की तरह हम, हम काम करते हैं। कुछ लोग आते हैं सिर्फ घर से वीडियो बनाकर अपलोड कर देते हैं। STG News चैनल एक वेरीफाई चैनल होने के नाते आपको हमेशा एक सच खबर आपके सामने रखता है। ये हम सारे प्रमाण के साथ आपके रख रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, जो नीचे से आप पांचवा पॉइंट देख लीजिए, वहां पर साफ साफ लिखा है कि पंद्रह नौ दो हज़ार बाईस तक एक्सटेंड किया गया है, यानी जो डेट था कि आठ सितंबर 2022 तक था, अब उसको बढ़ाकर पंद्रह सितंबर 2022 कर दिया गया है। तो STG News चैनल पर आप लोग भरोसा कीजिए और इस पोस्ट को इतना शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड को कि इससे अच्छा चैनल नहीं होगा। हम तमाम ऐसे लोगों से क्वेश्चन पूछते हैं जिनके पास पावर होती है, सत्ता होती है, लेकिन युवाओं का रोजगार के बारे में वो आंख बंद कर लेती है। लेकिन STG News चैनल एक ऐसा चैनल है जो आपको विश्वास दिला रहा है कि आपकी नौकरी पक्की है। ये बात ध्यान रख लीजिएगा। इसलिए एक आवाज़ हम उठा रहे हैं, आवाज़ का असर सरकार के कान तक जरूर जाएगी। बस आप लोगों से रिक्वेस्ट है ये कि आ, आप इस वीडियो को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और हमारा टेलीग्राम को जरूर आप ज्वाइन कीजिए। आज के न्यूज में ये वक्त हो गया है विदा लेने का। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए STG News चैनल के साथ। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस पेज को लाइक कीजिए। धन्यवाद।